हेलो एवरीवन, मैं MithunSingh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आपको यहाँ पे केंद्रीय विद्यालय संगठन की एक नोटिस दिखाई देगी। सबसे पहले आप यहाँ से डेट देख लो, 31/5/2021, यानी कि 31 तारीख को एक नई नोटिस जारी की गई है। और अब आप बोलोगे कि इतना लेट मैं क्यों हूँ। सबसे पहली बात तो ये नोटिस कुछ दिनों के बाद पब्लिश किया गया, पहली बात। दूसरी बात, मेरी तबीयत ठीक नहीं चल रही थी, मैं चाह रहा था इस ओकेज़न को, इस नोटिस को अच्छे से आपके सामने एक्सप्लेन कर सकूं, लेकिन मेरी आवाज़ अभी भी भारी है और कोल्ड एंड कफ मुझे अभी भी है, बट कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं और अच्छी खबर को बिल्कुल अच्छे ढंग से सेलिब्रेट करेंगे। उससे पहले छोटा सा अपना प्रमोशन मैं कर लेता हूँ। जो लोग भी पहली बार चैनल पे आए हैं, please do subscribe this channel and press the Chhotu Motu bell icon for the latest update. देखिए, आपको मैं 93 पेपर्स प्रोवाइड कर दूंगा केंद्रीय विद्यालय संगठन के एग्जामिनेशन को लेकर के, पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी के लिए। अगर आप ये पेपर खरीदने में इंटरेस्टेड हो तो आप मुझे लिख सकते हो your MithunSingh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए, और इंस्टाग्राम पे at the rate I MithunSingh पे आप मुझे फॉलो करके भी पेपर के लिए पूछ सकते हो। ओनली 50 रुपीज़ आपको देने हैं। एक बात और मैं बता दूं, ये 93 पेपर्स अगर आप फ्री में ऑनलाइन डाउनलोड कर पाते हो तो कर सकते हो, फ्री में ये अवेलेबल है। अब बात करते हैं नोटिस की। देखिए, सबसे पहले यहाँ से जो सबसे लास्ट वाली लाइन है वो आपको पढ़ के मैं दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो, वेट अ मोमेंट, देखिए यहाँ पे who are seeking transfer on request. देखिए, जो लोग भी ट्रांसफ़र चाहते हैं, केंद्रीय विद्यालय में टीचर हैं, वो अब जो है ट्रांसफ़र करा सकते हैं। मैं बार-बार चिल्ला के बोल रहा था कि केंद्रीय विद्यालय संगठन में जब तक ट्रांसफ़र नहीं होगा तब तक NOTIFICATION नई रिक्रूटमेंट की नहीं आएगी। फाइनली वो चीज़ आ गई है। अब सारे टीचरों का जो है अलग-अलग स्कूलों में क्या हो जाएगा, ट्रांसफ़र हो जाएगा, जो जहाँ चाहते हैं होम डिस्ट्रिक्ट या फिर जैसे हो, जिनका जहाँ तक हो सकता है। और ये ट्रांसफ़र ऐसे नहीं होता है। सबसे पहले क्या होगा, फीमेल को प्रायोरिटी दी जाएगी, जिनके मेल पार्टनर किसी अन्य सरकारी गवर्नमेंट जॉब में है उन्हें सबसे पहले प्रायोरिटी दी जाएगी। उसके बाद फिर प्रेग्नेंट वुमेन है या फिर जिनको प्रॉब्लम है, इन लोगों को सबसे पहले जो है ट्रांसफ़र करने के लिए ऑर्डर आएगा। एंड आफ्टर that mail लोगों का भी ट्रांसफ़र होगा। तो इन लोगों के ट्रांसफ़र होने के बाद आपको जो है केंद्रीय विद्यालय संगठन नई रिक्रूटमेंट अब निकाल करके देगा। देखिए, ये प्रोसेस अभी शुरू हुआ है, ये प्रोसेस कंप्लीट होने में एक आध महीना तो लग ही जाएगा। उसके बाद आप NOTIFICATION एक्सपेक्ट कर सकते हो। एक और बात मैं बता दूं, देखिए गवर्नमेंट है बहुत चालाक। जी हाँ, गवर्नमेंट इज़ वेरी क्लेवर। अब गवर्नमेंट के पाले में गेंद गई है कि वो नई रिक्रूटमेंट कब निकाल करके आपके सामने रखती है। सबसे पहली बात, अब ये टोटली गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि गवर्नमेंट NOTIFICATION निकालने में इंटरेस्टेड है भी या भी नहीं। देखिए, सबसे पहली बात, जहाँ तक मुझे लगता है नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट को, जहाँ तक मैं ऑब्जर्व करता हूँ करंटली, ये गवर्नमेंट चाहती है कि कम से कम पैसा खर्च किया जाए। जी हाँ, मैं आपको स्पष्ट बताता हूँ, ये जो एक्सपेंडिचर है यानी कि अपना खर्चा कम करना चाहती है।
और इनकम को बढ़ाना चाहती है। अब इनकम को कैसे बढ़ाएगी? पेट्रोल के फ्यूल के दाम को बढ़ा करके, आपके ऊपर टैक्स लगा करके, और कुछ नहीं हो पाए तो जो संपत्तियां पिछले सरकारों ने बना के रखी थी उन संपत्तियों को ये सेल करेंगे, बेचेंगे और उनसे पैसा को ये अर्न करेंगे। गवर्नमेंट की यही फंडा है। तो ऐसे में वो बोलते हैं ना, विनाश काले विपरीत बुद्धि वाली सिचुएशन है इस गवर्नमेंट के साथ। मुझे बड़ा डाउट होगा कि ये गवर्नमेंट विद इन टू और थ्री मंथ जो है रिक्रूटमेंट निकाल दे। बट एक बोलते हैं ना, होप is a रे, जब तक होप है तब तक सब कुछ है। तो धर्मेंद्र प्रधान जो नए शिक्षा मंत्री बने हमारे एजुकेशन मिनिस्टर, इनसे उम्मीदें हैं मुझे, ये इंसान कुछ कर सकता है, क्योंकि ये उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर के तौर पे अपने आप को प्रेजेंट करना चाहते हैं, तो कुछ तो काम इन्हें करना होगा, तभी ये चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं नवीन पटनायक के बाद। जब नवीन पटनायक रिटायर होंगे तब बीजेपी के कुछ चांसेस बनते हैं। तो देखिए, उम्मीदें हैं और उम्मीदों पर दुनिया कायम है, तैयारी करते रहिए। जिन्हें पेपर चाहिए उन्हें फिर से बता दूं, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर सकते हो। इंस्टा पे फॉलो कर लीजिए at the rate I Mithun Singh. जिन्हें पेपर चाहिए वो ले सकते हैं, जिन्हें नहीं चाहिए ऑनलाइन अगर वो ले सकते हैं तो ले लीजिए। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। You guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing. Thanks for watching this video, have a great day.